Hello everyone, welcome to our channel Vidya Masagar हम complex analysis के कुछ आखरी topics पड़े हैं जो कि बहुत important है exams के लिए इसे बहले मैंने इनी questions पे एक video बना दिये तो आप जोनोंने नहीं देखिये वो देख लें आज उनी से related हम कुछ और questions करेंगे different methods और different identities के साथ तो आज हमारा पहला question है limit 0 to pi 1 plus 2 cos theta 5 plus 4 cos theta अब मैंने जब कल round the integration integration round the circle के लिए बताया था उसमें हमने limit 0 to 2 pi होनी चाहिए थी cos theta sin theta का function होना चाहिए था यहाँ पे cos theta का function है जी कहले लिमिट के है 0 to pi अब इस limit को हम 0 to 2 pi कैसे बना सकते है integration में एक identity होती है जहाँ पर हम 0 to 2 a fx dx को कैसे लिख सकते है 2 0 to a fx dx लिख सकते हैं अब हमारी limit यहाँ पर क्या है 0 to pi fx dx तो हम इसको क्या बना सकते हैं 1 upon 2 0 to 2 pi fx dx हम इसको ऐसे लिख सकते हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे i is equal to half 0 to 2 pi 1 plus 2 cos theta upon 5 plus 4 cos theta d theta अब उपर मैंने क्या बोला था उपर जब भी कोई cos का time हो तो हम उसको क्या लिख सकते हैं यहाँ पर हमारो जो cos theta होगा वो जाएगा real part of जो 1 plus 2 cos theta वाला part होगा वो जाएगा real part of 1 plus 2 e i की power theta cos theta that e की power i theta जनरली whole function के लिए लेंगे तो 1 plus 2 e की power i theta हो जाएगा तो हम इसको यहाँ पर implement कर देते हैं i is equal to हो जाएगा real part of 1 upon 2 integration 0 to 2 pi 1 plus 2 e i theta अब जो हमारो नीचे वाला cos theta है उसको हम कैसे लिख सकते हैं cos theta is equals to z plus 1 upon z whole 2 लिख सकते हैं मिलकुल का whole 2 और हमारा जो d theta है z की value 1 है तो यह हो जाएगा e की और i theta d z कितना होता है upon i z sorry upon i z d theta यहाँ पर जाएगा d z upon i z हमें सारे terms को z के term में convert करना होता है तो हमने z के term में convert कर दिया है ठीक है real part of 1 by 2 0 to 2 by 1 plus 2 e e i theta e i theta कितना होता है z z हो जाएगा और तू तू जाफ हो जाएगा 5 z plus 2 z square plus 1 upon z whole और d z upon i z इस z से इस z को cancel कर सकते है बिल्कुल कर सकते है इसको real part of 1 by 2 i को में ले सकते हैं अंदर बहर पे 2 by 1 plus 2 z upon 5 z plus 2 z square plus 1 d z अब मैंने बताय था कि हमारे z square को coefficient होता है वो 1 होना चाहिए लिगिन यहां भी कहा है 2 है तो हम इसको 1 कैसे बना सकते हैं जब हम 2 से डिवाइट कर देंगे इस equation को तो अगर हम 2 से डिवाइट कर देते हैं तो यह बचेगा आपका integration 0 to 2 pi 1 plus 2 z upon z square plus 5 z by 2 plus 1 by 2 ठीक है d z और d z अब अब क्या गरना है अब हमारा क्या हो गया 1 by 2 बहार आगया था i बहार आगया क्योंकि constant था ठीक है और z plus 2 2 से कड गया और यह वाले function को चलो ठीक है और अब यह हो जाएगा real part of 1 upon 2i integration 0 to यह c हो जाएगा fz dz लिख देते हैं where fz जो होता है 1 plus 2z upon z square plus 5z upon 2 plus 1 by 2 ठीक है अब हम के घटे poles निकालते है इसकी poles कैसे निकालते है जब हम नीचे अली value को 0 के equal रख देते है 5z by 2 plus 1 equals to 0 अब poles को स्री धराचारी लगाके plus minus under root b square minus 4ac upon 2 तो कितना हो जाएगा minus का 5 by 2 plus minus 16 यानि की 3 by 4 नहीं 3 by 2 का whole 2 तो यह हो जाएगा आपका minus का 5 plus 3 upon 4 और minus का 5 minus 3 upon 4 यानि की minus का 1 by 2 और minus का 2 अब हमने क्या लिया था unit circle लिया था unit circle में क्या होता है unit circle में यह वाली value लाए करेगी सिर्फ और यह वाली नहीं करेगी यानि की जो हमारी z की value आई minus 1 by 2 lies inside the curve और जो inside the curve लाए करता है के लिया निकालते है residue inside the curve तो residue निकालेंगे z equals to minus 1 by 2 तो limit चाहेगी z minus 1 by 2 z plus 1 by 2 यह 1 plus 2 z और नीच अला term हमारा 1 by z1 plus 1 by 2 और z plus 2 1 है यह वाला term कैंसल हो गया बचा क्या limit z tends to minus 1 by 2 1 plus 2z upon z plus 2 इसमें हम z की जगा पे minus 1 by 2 रख देंगे तो यह आ जाएगा आपका sorry minus 1 by 2 plus 2 यह तो कट गया यह वाला term कितना आ गया 0 यानिकि हमारी जो value है residue z equals to minus 1 by 2 पे वो कितनी आ रही है 0 आ रही है अब जब हम residue निकाल देते हैं residue निकालने के बाद हमें कौची residue theorem नंगानी होती है हमारा residue z equals to minus 1 by 2 पे 0 आ गया था अब हम use करेंगे by using क्या कौची residue theorem residue निकालने के बाद हम कौची residue theorem का use करते हैं कौची residue theorem से जो हमारी value थी c fz dz is equals to 2 pi i residue at z equals to minus 1 by 2 अब क्यों होता है हम यहां पे इसकी जगह पे क्या लिखते हैं जो हमारी integration fz 0 के आगे value होती ही पहले उसको लिखते है वह हमारी value कितनी थी 1 upon 2i ठीक है क्या था 1 plus 2 cos theta upon 5 plus 4 cos theta d theta 0 अब अब हमारा जो यह था यह हमारा क्या था real part और यहां पे भी क्या आया real part तो हम इसे compare करने की ज़रत नहीं है पर जब हमारा real part imaginary part दोनों आता है तो हम क्या करते है real part को अगर real दिया हुआ है तो real part if cos theta थीटा धील part हम पर क्या करते है और इधर साई जो real part आया था वह उसके एककोल हो जाता it depends कि Q karma of cos theta पुचा है अब हमें एक और question करते है अब हमारा question इसमें थोड़ा से दिफरेंट है फॉर्मलेस लगेंगे इसमें टिक्नोमेटरी के कुछ इसमें लिमिट दी गई है 0 to 2pi cos square 3 theta upon 1-2p cos 2 theta plus p square d theta is equals to pi 1-p plus p square upon 1-p दी आ रहा है इसका अंसर और लिमिट p की जो है 0 to 1 मतब इसकी 0 to 1 के बीच में लाए करेगी values ठीक है अब हमें पता है कि 2 cos square theta जो होता है 1 plus cos 2 theta जो होता है वो 1-2 cos square theta होता है तो यहाँ पर हमें क्यादना है cos square के term में निकालना है तो cos square theta क्या हो जाएगा 1 plus cos 2 theta upon 2 अब हमारा यहाँ पर 3 theta है तो यहाँ पर 3 भी आ जाएगा इंटू 3 भी आ जाएगा तो यह कितना बन जाएगा cos square theta कितना बन जाएगा 1 plus cos 6 theta upon 2 यही जो formula है हम यहाँ पर put कर देंगे अब i cos 2 0 to 2 pi हो जाएगा 1 plus cos 6 theta upon 2 1-2p cos 2 theta plus p square ठीक है हमने इसको symbol cos theta में लाने के लिए formula को split करा क्योंकि कि इसमे square के terms में दिया हुआ था ठीक है D theta अब हमें बता है कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं 이지 बीटाइस च्यामे को करें एक वर से आदेगा है 2 छ वाश्य घ्री गाणare एक तरहिंतरी है रहां है ऐ एक वीटा में पार्ण लाओ में जाएक उलिटा दी जिरो टू टू पाइ लिमिट वन प्लस ए की पावर आई सिक्स थीटा अपॉन वन माइनस टू पी कॉस टू थीटा प्लस पी स्क्वाइर दी थीटा हमने ऐसे लिखा अब सारी टर्म्स को किसमें कनवर्ट करना होता है जेट के टर्म में तो रियल पाउफ 0 to 2 पाइ लिमिट 1 प्लस एक की पावर 6 हो जाएगा क्योंकि एकी पावर आई थीटा कितना है जेट तो 1 माइनस 2 पी कॉस 2 थीटा की जेगा अपर लिख सकते है cos theta कितना square plus 1 upon z square का whole 2 लिख सकते हैं ठीक है तो यह जाएगा z square plus 1 upon z square का whole 2 plus p square dz upon iz d theta की value अब क्या होना है जो term cancel हो रहाँगे उसे cancel कर देंगे और जो constant होगा उनको भाले लेंगे ठीक है अब क्या होगा real part of constant भाले लेते हैं 1 upon 2i integration 0 to 2pi 1 plus z की पावर 6 2 से 2 cancel हो जाएगा z square plus p की पावर z4 plus p sorry minus का p और यह minus का होगा plus p square z square whole z square dz upon z बचेगा ठीक है इसके बाद के अगर सकते हैं हम real part of 1 upon 2i 0 to 2pi integration इसवाले z से आला z cancel हो जाएगा इस z को उपा ले जा सकते हैं z क्यों हो जाएगा 1 plus z क्यों होगा 1 plus z क्यों होगा z square में 1 plus p square का होगा minus p z क्यों होगा minus p z square 1 plus 1 upon p plus p ठीक है minus z की बाद 4 minus 1 dz ठीक है ऐसा खुछ बचेगा अब क्या गटते हैं हम यहां से z की बाद 4 को जाएगा वो positive बना लेते हैं तो minus भाले लेते हैं तो यह जाएगा real part of minus का 1 upon 2i 0 to 2 pi integration z 1 plus z की बाद 6 upon z की बाद 4 minus z square 1 upon p plus p plus 1 dz ठीक है अब यह हमारा finally इसमें थोड़ा लेंडी हो रहा है क्योंकि कुछ टम्स जो हमें वो c fz dz यहां पे हमारा fz क्या होगा z 1 plus z की बाद 6 upon z की बाद 4 minus z की बाद 2 है z की बाद 2 1 upon p plus p plus 1 यह हमारा fz हो गया हमने के निकाल दिया i की value निकाल दी f मतब function निकाल दी fz dz के terms में अब हमें इसके लिए पोल्स निकाल ले होंगे पोल्स में कहोगा नहीं चाहले पोल्स पोल्स z की बाद 4 minus z square 1 upon p plus p को 0 को इक बाद दिया तो अब क्या कर सकते हैं इसको हम इसको open कैसे करेंगे quadratic लगा सकते हैं इसमें quadratic लगाके कैसे solve करेंगे पहले हम इसको करते हैं open कर लेते हैं यह हो जाएगा 1 upon p z square p plus 1 equals to 0 अब हम इसके करेंगे z square कॉमल लेंगे तो इतना आजाएगा ठीक हैं अब यहां से करते हैं p कॉमल लेते हैं तो इतना आजाएगा z square minus 1 upon p equals to 0 तो इतना आजाएगा z square minus p और z square minus 1 upon p equals to 0 तो z की value रजाएगा under root plus minus का p और under root plus minus का 1 upon p चीक है यह हमारी values आ गई अब हमें पता है कि जो p है वो हमारा कैसे लाएगा रहा था इस तरीके से तो p 1 से छोटा है तो 1 से छोटा 1 upon p हो जाएगा यानि कि हमारी 1 से 1 upon p की value बढ़ी होगी तो यह वाली value बढ़ी हो जाएगी जो कि हमारी circle के अंदर नहीं लाएगा तो मतलब z equals to under root का 1 plus minus का p lies inside the circle यानि कि inside the curve inside the curve लाय करेगा तो हम इसके लिए residue निकालेंगे तो पहले जाएगा z equals to residue z equals to under root plus p के लिए तो limit z tends to under root p z minus under root p और हमारा integration वाला part क्या था 1 plus z की बढ़र 6 upon यह वाला बना था हमारा minus का under root p plus का under root p और plus का under root 1 upon p और minus का 1 upon under root p ठीक है यह वाली cancel जाएगी value limit z tends to under root p 1 plus z की पावर 6 upon z plus under root p z plus 1 upon under root p z minus का under root 1 upon p इसमें हम values पूट कर देंगे under root p की under root p की अगर हम value पूट करेंगे तो यह z cube बन जाएगा और नीचे यह 2 root p हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा root p plus 1 upon root p और यह हो जाएगा root p minus 1 upon under root p यानिकी a plus b minus b a square minus b square 1 plus ओ ओ ओके यह p था p की पावर 6 2 root p a plus b minus b a square minus b square ठीक है और यह हो जाएगा 1 plus p square p उपर चले जाएगा 2 under root p p square minus 1 हो जाएगा ठीक है इस under root से इस under root को cancel करेंगे तो क्या बन जाएगा 1 upon p cube under root का p upon 2 p square minus 1 यह इस तरीके से कुछ बन रहा है आपके आएए इस value को ऐसे ही जाने देते हैं और आप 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 हमारी जो value थी उसमें z भी इंटुमा रहा था तो हमने आप एक z कम कर दिया है यह एक z यहां पर इंटुमा होगा तो यह under root p हो जाएगा under root p हो जाएगा under root p हो जाएगा और under root p हो जाएगा तो मतलब कि उपर सिर्फ p बचेगा क्योंकि under root से under root cancel जाएगा p बचेगा तो यह बचेगा 1 plus p cube p upon 2 p square minus 1 यह हमारी under root positive p के लिए अब residue निकालेंगे हम minus of root p के लिए उसकी value कितने आती देखते है z of minus root p लेंगे और वही value होगी plus root p होगा बस यहां पर और 1 plus z के over 6 into z upon 1 plus z minus under root p z plus under root p z plus under root 1 upon p z minus under root p ठीक है अब यह वाली value तो जाएगी हम direct value लिख देते हैं यह हो जाएगा इस even number में तो positive हैगी into minus under root p ठीक है यह minus under root 2p हो जाएगा और यह कितना होगा minus root p plus 1 upon under root p और minus root p minus 1 upon under root p minus 1 upon under root p माइनस कॉमन ले लेते है यह a plus b यह minus b का formula बन जाएगा अगर हम एक माइनस से माइनस ले जाएगा 1 upon 1 plus p cube into under root p एक माइनस हम अभी common ले रहे है यह 2 root p होगा लग से यह हो जाएगा root p minus 1 root p ठीक है अगर हम common लेंगे तो कितना हो जाएगा root p plus 1 upon under root p यह a plus b a minus b का formula बन रहा है a a plus b a minus b तो जाएगा a square यह under root से under root p भी कहा तो minus का 2 बचेगा तो जाएगा 1 upon p minus p यानि कि 1 plus p का cube upon minus 2 into me p और 1 minus p square जाएगा अभी इस minus को अंदर ले जाते है इस minus को अंदर ले जाते है सेम किसकी तरह value आ रही है जैसे हमने under root p के लिए निकाली थी residue minus under root p के लिए भी value आ रही है अब हमारे दोनों residue निकल गए अब हम क्या करेंगे कौची residue theorem लगाएंगे by using कौची residue theorem FZDZ is equals to 2pi हमारी क्या value थी FZDZ से minus का 1 upon 2i वो लेंगे minus का 1 upon 2i और residue Z की value under root p पे plus residue Z equals to under root minus p पे add कर लेंगे 2pi i into minus 1 upon 2i यह दोनों को प्लस करेंगे तो twice off हो जाएगा twice off क्यों हो जाएगा 1 plus p cube p upon twice p square minus 1 इस 2 से इस 2 को i से i cancels minus of p 1 plus p cube p upon p square minus 1 चीक है यह यह ऐसी value आ रही है अब हम इसको कैसे split कर सकते हैं अगर हम p common ले ले अब हम क्या कर सकते हैं 1 plus p cube का जो formula है उसको हम कैसे खोल सकते हैं इसका formula होता है 1 plus p p square sorry a plus b a cube plus b cube का formula होता है a plus b a square plus b square minus a b ठीक है minus का पाय ऐसी रहेगा इसको हम खोल देते हैं a cube plus b cube में यह हो जाएगा आपका p square plus one minus p into p और यह हो जाएगा a square minus b a plus b a minus b का formula है ठीक है अब यह इस one minus p one minus p हमने उपर कुछ तो एक चीज टॉड़ा है हमने एक पी छोड़ दिया यह वो आना चीए यह p minus one है पहली बात तो यह p minus one है एक p cancel होना अच्छी है मतलब हमने कुछ उपर यहां पर कुछ कर रहा है अच्छा हमने यहां से p common लिया था z की power 4 को वो करने के लिए पर हमने p बहान नहीं लिखा यह p हो गए यह आपर यह mistake आप एक बार देख लेना है यह ऐसी छोटी-छोटी mistakes जो होती है question को गलत कर देती है यह वो तो proof अला question है इसला मैं पता चलिया ठीक है p जो था बहार common आया था तो वाइनस का one upon two two i p होगा यहां पर हमने जो residue जब निकाला था तो यह two pi होगा ठीक है यह p से upon p upon p इस p से इस p को cancel कर देते है ठीक है और यह माइनस वालट हम अंदर ले जाते हैं तो one minus p बन जाएगा क्योंकि हमें proof क्या करना था हमें proof करना था pi one minus p plus p square upon one minus p हम इस minus को अंदर ले जाते हैं तो यह हो जाएगा fz dz is equal to pi one minus p plus p square upon one minus p और हमारा यह क्या था zero to two pi cos square three theta upon one minus two p cos two theta plus p square d theta is equal to pi one minus p plus p square upon one minus p hence proof यह question जरा सा लेंदी था इस question में क्योंकि दो residue निकालने थे हमें प्लस के लिए भी और माइनस के लिए भी और थोड़ा सा यहां पर भी रियर पार वाले में जो हमने fz dz की value निकाली इसमें थोड़ा सा लेंदी हो गया था बागी question एक जैसे ही है और इसका दिहान रखना है कि जब हम common ले रहे हैं तो मैं भार भी रखने value हम यह बूल गए थे हमने P की value common तो ली पर भार P लिखना भूल गए थे ठीक है इन चीजों के धिहान रखना और यह बहुत important question है ऐसे question ज़रूर बनेंगे एक्जाम में same value हो नहीं कह सकते पर type ऐसी ही होगा तो और भी questions है नेक्स वीडियो में और भी important questions जो बहुत जादा एक्जाम में बन सकते हैं वैसे questions बताएंगे तो देखते रहें वीडियो को शेयर भी करें like subscribe सब कुछ करें till then take care good bye see you